अगली खबर में बात करते हैं सीधी की जहां जिले में एक बार फिर से चाकू बाजी की घटना सामने आई है चाकू बाजी घटना जन्म दिन मनाने के दोरान हुई रामपुर्ण नैकिंग थाने के स्टेडियम के पास कुछ हिवा जन्म दिन मना रहे थे केक कटने ही वाला था कि दोनों लोगों के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई जिसमें एक लड़के ने दूसरे लड़के पर चाकू से गले पर हमला कर दिया इसमें वैगन भी रूप से घायल हो गया उसे आनन में रामपुर्ण नैकिंग अस्पिताल ले गए जहां से संजय गांधी मेडिकल कॉलेज रीवा के लिए रेफर कर दिया कंदिवार गाउं को मोनु सिंग, उर्फ सौरफ सिंग वजाज गाउं का राजा सिंग अपने कौमन फ्रेंट के साथ रामपुर्ण नैकिंग स्टेडियम में पार्टी मनाने गए थे जहां कहा सुनी के दौरण राजा सिंग ने मोनु सिंग पर प्राण घातक हमला कर दिया साथी यूवक उसे रामपुर्ण नैकिंग अस्पताल ले गए काफी खून बह जाने की वज़े से उसे रीवा रेफर किया गया रामपुर्ण नैकिंग थाना प्रभारी अशोग पांडे ने बताये कि मोनु सिंग को चाकू की घटना लगते ही हम मौके की वारदात में पहुचे लेकिन तक तक वे व्यक्ति वहां नहीं था मामला दर्श कर लिया है जाश कर रहे है सर्व सुविधायोग नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अग कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलप्त है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलप्त करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर